ये डबल इंजन की सरकार के दोनों इंजन खराब है। नीतीश जी जिनको सुशासन बाबू कहा जाता था, आज वे कुशासन बाबू बन गए और रफ्तार की तो बात ही मत करिए, गाड़ी ऑफ़ ट्रैक है।
सड़क को सांसद बनाना पड़ेगा और हम सारे सांसदों को सड़क पे घसीट के ले आएँगे। देश को क्या चाहिए? एक मजा मिल रहा है, देश को मजा मिल रहा है। ये लोग दे रहे हैं, मीडिया वाले भी बढ़िया डिबेट करवा रहे हैं, मारपीट करवा दे रहे हैं, बॉक्सिंग दबंग वबंग वाला, उसमें एक दूसरे को गाली गलौज करवा रहे हैं। देश आराम से चल रहा है इनके हिसाब से।
ये आंकड़ा क्या झूठ बोल रहा है? मोदी जी की खुद की एजेंसी, उनकी खुद की एजेंसीज की डेटा बोलता है कि
जो आदमी चाय बेचा उसकी नीति ही पकौड़ा बेचने वाली है, वो पकौड़ा ही बेचवाएगा।
नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। पिछले कुछ दिनों से आप लगातार देख रहे होंगे कि अलग अलग राज्यों में पेपर लीक का मामला सामने आ रहा है। फिलहाल इस वक्त बिहार से BPSE का पेपर जो है वो लीक हो गया है और हमारे साथ कुछ स्टूडेंट हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि क्या कुछ कहना चाहते हैं। लगातार एक के बाद एक पेपर लीक का मामला सामने आ रहा है, तो भाई क्या कहना चाहेंगे जिस तरीके से पेपर लीक हुए BPSE के, अभी एक घंटे पहले ही खबर है जो।
जी BPSE का पेपर लीक एक बार फिर से सरकार की जो कार्य करने की क्षमता है, उसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी है, उसके ऊपर एक गहरा प्रश्न चिन्ह लगाता है। यह प्रश्न चिन्ह इस बार हटने वाला नहीं है। नीतीश मोदी सरकार की जो नीतियां, जी नीतीश मोदी सरकार की जो नीतियां रही हैं वह हमेशा छात्र विरोधी रही हैं।
नीतीश मोदी सरकार,
देखिए आप कैसे किस प्रकार से रेलवे के पेपर की घटनाएं हुई, उसके साथ छात्रों के साथ हिंसा हुई, उनके ऊपर केस लगाए गए, उनको जेलों में ठूस दिया गया। तो नीतीश सरकार की राजनीति देश के,
अच्छा, सुशासन बाबू कहा जाता है नीतीश कुमार को।
देखिए नीतीश जी जिनको सुशासन बाबू कहा जाता था, आज वे कुशासन बाबू बन गए हैं पूरे बिहार के लिए। ये कुशासन बाबू जो देश के जो देश के छात्र हैं उनके ऊपर इतनी प्रताड़नाएं कर रहे हैं कि उनको आज रोजगार ढूंढने के लिए भी दर दर भटकना पड़ रहा है।
अच्छा, डबल इंजन की सरकार है बिहार में और सबसे ज़्यादा बिहार से इस तरीके का मामला सामने आता है, कभी पेपर लीक, कभी कुछ और, कभी कुछ और। फिलहाल जिस तरीके से हुआ है, क्या कहना चाहेंगे? डबल इंजन की सरकार डबल रफ्तार होनी चाहिए।
ये डबल इंजन की सरकार के दोनों इंजन खराब हैं और रफ्तार की तो बात ही मत करिए, गाड़ी ऑफ ट्रैक है।
हाँ, अच्छा,
अब बात करते हैं इनकी नीतियों की।
हाँ,
देखिए किस प्रकार से रेलवे एग्जाम में क्या हुआ, उसके बावजूद छात्रों के ऊपर आप देखिए स्टेट सर्विसेज में क्या होता है, उसके साथ साथ स्टेट लेवल बोर्ड एग्जाम भी लीक हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं नीतीश सरकार विफल है, असफल है परीक्षाओं को करवाने में।
चलिए, युवा किस तरीके देखते हैं, पूरे साल भर मेहनत करते हैं, दो साल पाँच साल मेहनत करते हैं, और जब एग्जाम देने जाते हैं तो पता लगता है कि कैंसिल हो गया।
अभी क्या है ना, अगर आपका किसी काम करने के पीछे का अगर कोई मकसद हो तब तो आप उस काम को पूरा करेंगे, लेकिन अगर उस काम को पीछे पूरा करने में आपका मकसद नहीं है ना, तो आप उस काम को कभी करना नहीं चाहेंगे। सरकार की भी यही सोच है कि उस रोजगार देना इनके एजेंडे में नहीं है। जब एजेंडा ही नहीं है इनका रोजगार देना, तो ये रोजगार क्यों देंगे?
हाँ, मोदी सरकार कह रही है साल में पाँच करोड़ रोजगार दे रहे हैं।
किसको मिल गया रोजगार? रोजगार किसको मिला? रोजगार तो आपको पिछले साल के आंकड़े उठा लीजिए, और ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये सरकारी एजेंसी बोल रही है कि कोरोना टाइम में 30 लाख से अधिक लोगों ने रोजगार छोड़ दिया है और नॉन नॉन परफॉर्मिंग सेक्टर में पाँच करोड़ लोग ऐसे हैं जो घरेलू उद्योग में लगे हुए हैं, उनका रोजगार खत्म हो गया है। ये सरकारी एजेंसी बोल रही है आपको, जैसे दिल्ली में बेरोजगारी भत्ता देने की जरूरत पड़ रही है तो ये क्यों देना पड़ रहा है? क्योंकि आपने रोजगार दिया ही नहीं, और रोजगार देने की जोड़ी रोजगार आपने पैदा ही नहीं किया। आप शिक्षक भर्ती, शिक्षक नहीं भर्ती नहीं निकाल रहे हो, आप पीजी एमबीबीएस डॉक्टरों की भर्ती नहीं निकाल रहे हो, यूपीएससी का आप निकाल रहे हो, यहाँ तक कि इतिहास में पहली बार यूपीएससी का पेपर लीक हो गया। और आज के टाइम तो
तो इस तरीके से पेपर लिख रहे हैं, स्टूडेंट का फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं बताइए?
स्टूडेंट का फ्यूचर यही है कि जब तक मोदी सरकार जाएंगे नहीं तब तक स्टूडेंट का फ्यूचर ही नहीं है।
तो इसमें मोदी सरकार है क्या दिक्कत है ये बताइए, मोदी सरकार से कोई दिक्कत है?
देखिए, सरकार किसी की भी हो, पार्टियां आएंगी जाएंगी, परंतु देश के युवा को रोजगार मिलना चाहिए, अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं मिलनी मोदी जी कह रहे हैं, पर सरकारी आंकड़ा क्या झूठ बोल रहा है?
तो मोदी जी कह रहे हैं हम दे तो रहे हैं।
मोदी जी की खुद की एजेंसीज, जैसा कि नीरज जी ने कहा, उनकी खुद की एजेंसीज के डेटा बोलता है कि देश में रोजगार खत्म हो गया है। इनफॉर्मल सेक्टर की आप बात करिए, इनफॉर्मल सेक्टर हमारे देश की नब्बे प्रतिशत अर्थव्यवस्था को कंट्रोल करता है। इनफॉर्मल सेक्टर में लोगों को आज सरकार की तरफ रुख करना पड़ रहा है। कोविड समय में, कोविड समय में लोगों को कोई भत्ता नहीं दिया गया, कोई अलाउंस नहीं मिला।
इससे पहले भी हमने एक तस्वीर देखी थी जब पूरी रात जो है स्टूडेंट रेलवे स्टेशन पे सोते रहे और जब सुबह हुआ तो सुबह पता लगा कि पेपर लीक हो गया। आपने वो तस्वीर देखी होगी, हैं?
जी जी अवश्य हमने वो।
वो वो तस्वीर केवल आप लोगों ने एक बार देखी, वो तस्वीर यहाँ जंतर मंतर पे रोज दिखने को मिलती है। आज भी नीट और पीजी के स्टूडेंट यहाँ जंतर मंतर पे बैठे थे, उन क्या मांग रहे थे, आपसे क्या बोल रहे थे, मुझे डॉक्टर बना दिया जाए या डीएम बनने के लिए बोल रहे थे। वो केवल ये बोल रहे थे कि उनको एक महीना एक्स्ट्रा टाइम चाहिए क्योंकि उनका काउंसलिंग और एग्जाम में उनको टाइम नहीं मिल पाया। उनको टोटल उन्नीस बीस सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते और पाँच दिन में पूरा नहीं होने वाला, तो एक महीने का टाइम मांग रहे थे। वो तो बोल नहीं रहे थे मुझे नौकरी चाहिए, वो तो अपना वो अपना एक्सपीरियंस दिखाते ना, अपना तो कैपेसिटी दिखाते ना। लेकिन वो लड़के यहाँ पे बैठे हुए और पुलिस वालों ने उनको भगा दिया। इसके पहले एसएससी सीजीएल के स्टूडेंट बैठे थे और अभी भी मुखर्जी नगर भट्टा सिनेमा के आप आगे चले जाइए, वहाँ यूपीएससी के एस्पिरेंट बैठे। आज यूपीएससी के लड़के, एमबीबीएस करने वाले लड़के, एसएससी के लड़के, सब लड़के तो सड़क पे बैठे हैं। नया भारत आप किसके साथ बनाएंगे? बोलते हैं ना नया इंडिया, न्यू इंडिया, नया विकास, मेरा भारत महान, किसके थ्रू बनाएंगे? लड़के ही तो बनाएंगे। अब ये लड़का बनाएगा, आगे चल के जो लड़के हम लोग बनाएंगे। अब हम ही लोगों को जब वो संसाधन नहीं मिलेगा तो क्या हम लोग तो पकौड़ा बेचने पे मजबूर हो जाएंगे। जो आदमी चाय बेचा उसकी नीति ही पकौड़ा बेचने वाली है, वो पकौड़ा ही बेचवाएगा। जो आदमी देश चलाया है, जो आदमी अर्थव्यवस्था में इकोनॉमी
कह तो रहे हैं कि भैया योग्यता लेकर आइए तो रोजगार पाइए।
किस कौन कहाँ पे लेके आइए?
हाँ।
क्या ये होम मिनिस्ट्री में इंटरव्यू चल रहा है क्या कि होम मिनिस्ट्री Amit Shah बैठे हैं एक डेस्क लगा के उनके सामने पेश करिए, अपना योग्यता दिखाइए, पकौड़ा पकौड़ा टल के दीजिए।
नहीं सरकारी नौकरी से सब कुछ नहीं होता ना। नहीं सरकारी नौकरी से सब कुछ नहीं होता ना, प्राइवेट नौकरी मिलती है लोगों को।
मैंने कब कहा सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं होता। आज गूगल का सीईओ कौन था? सुंदर पिचाई। ओ ट्विटर का सीईओ कौन था?
इंडियन था, ठीक है। आज ट्विटर किसने खरीद लिया? एलन मस्क ने। उसकी नौकरी कहाँ चली गई? खत्म। अब एलन मस्क जिसको चाहेगा उसको रखेगा, अब इंडियन सीईओ को क्यों रखेगा? और उसकी जो चाटुकारिता करेगा उसको रखेगा। तो प्राइवेट नौकरी तो यही होती है। सरकारी नौकरी लोग इसलिए प्रेफर करते हैं कि सरकारी नौकरी में एक सिक्योरिटी होती है, एक सिक्योर होता है कि आप सात साल तक आराम से काम करेंगे, फिर उसके बाद आपको जीवन में दिक्कत एक सामना नहीं करना।
कई सेक्टर है कोरोना काल के बाद बेहाल है स्टूडेंट, चाहे वो फौजी की भर्ती हो, चाहे डॉक्टर की भर्ती हो, चाहे तमाम तरीके आर्मी की भर्ती हो, सभी लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और अब जो जो भर्तियां निकल भी रही है उसमें पेपर लीक का मामला सामने आ जा रहा है।
<laughs> तो मैंने बोला ना, स्टार्टिंग में ही बोला, जिस काम करने के पीछे हमारा कोई एजेंडा तय ही नहीं होता तो हम काम क्यों करेंगे? किसी ना किसी रीजन से हम वो हटा देंगे। हाँ, लश्कर भी तुम्हारा, सरदार भी तुम्हारा, तुम झूठ झूठ को सच लिख दो, अखबार भी तुम्हारा। तो अपने अपने हिसाब से जो तरीका चाह रहे हैं उस तरीके से चीज़ों को मॉडिफाई किया जा रहा है और पेपर लीक को आज के टाइम देशभक्ति करार दे दिया जा रहा है। कई जगह एक कहा जा रहा है, कई नेता बीजेपी के जिनको रोजगार चाहिए वो पाकिस्तान चला जाए। हम पाकिस्तान में जाने के लिए मोदी को जिताए थे लोगों ने 2014 में, 2019 में मोदी को क्यों जिताया? अभी भी कई राज्यों में जीते हैं लोगों ने, इसी वजह से तो जीता है कि देश के विकास के लिए काम करेंगे। पाकिस्तान जाने के लिए थोड़ी ना जीता रहे। पाकिस्तान जाने के लिए जीता रहे तो इमरान खान भारत का नहीं प्रधानमंत्री बनता क्या? पाकिस्तान जाने के लिए, पाकिस्तान से हमारी तुलना है। पहले हमारी तुलना मनमोहन सिंह के टाइम अमेरिका से होती थी, इंग्लैंड के से होती थी। आज हमारी तुलना कहाँ हो रही? पाकिस्तान से हो रही, भूटान से हमारी तुलना कर। हे भुखमरी के, भुखमरी की लिस्ट आई अभी जो हंगर यूनिवर्सल हंगर इंडेक्स, उसमें भारत बांग्लादेश और पाकिस्तान से भी नीचे चला गया। आपने इस कैटेगरी में भारत को पहुंचा दिया कि भारत भुखमरी में 103 नंबर पे पहुंच गया, पाकिस्तान से भी नीचे। जहां हम हमारे पाकिस्तान किसी आंख भी मिलाने की जरूरत नहीं पड़ती, आज वो सीधा साफ प्रधानमंत्री को ऊपर कमेंट करता है। कैसे करता है?
अच्छा, किसको जिम्मेदार ठहराया जाए ये जो पेपर लीक का मामला सामने, स्टूडेंट कहाँ जाए, किसको जिम्मेदार ठहराए?
देखिए, सीधे सीधे बिल्कुल जाहिर तौर पर सरकार की नाकामी है।
मुमकिन है तो मुमकिन है,
सरकार अपनी नाकामी को जितना चाहे छिपा सकती है पर छिपा नहीं पाएगी। छात्र आज सड़कों पे है, कल को संसद में होगा, अपनी आवाज़ को उठाएगा, बुलंद करेगा।
संसद भी जाएंगे,
संसद भी जाएंगे, सड़क से संसद, सड़क से ही संसद का सफ़र है आज इस देश में, और वो सफ़र आज छात्र तय कर रहा है।
जरूर जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे?
युवा जीवन में यही होता है, संघर्ष का जीवन है।
अगर
परंतु अगर सरकार ये संघर्ष बढ़ाएगी तो युवा भी अपना संघर्ष बढ़ाएगा और सरकार को
अगर सांसद सड़क पे नहीं आएंगे तो हमें सड़क को सांसद बनाना पड़ेगा और हम सारे सांसदों को सड़क पे घसीट के ले आएंगे। ये स्टूडेंट आज का एक बार खड़ा हो जाए तब इनकी औकात दिखा देगी। हमारे युवाओं का देश कहा जाता ना, कहते हैं ना तलवारों के साए में इतिहास हमारा पलटा है।
अच्छा, लगता नहीं है कि पिछले कुछ दिनों से तमाम देश में जो तमाम मुद्दे चल रहे हैं वो हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, तालिबान, अफगानिस्तान, वो चल रहा है, रोजगार का मुद्दा कहीं दबा हुआ है?
हाँ, इसीलिए तो चला जा रहा है कि रोजगार की कोई बात ही ना करे।
जब आप हिंदू मुस्लिम आए, देश को क्या चाहिए, एक मज़ा मिल रहा है। जैसे बोला जाता ना कि जैसे कॉमेडी हम क्यों सुनते कि मज़े के लिए। आज क्या है, टीवी डिबेट पे भी मज़े मिल रहे हैं, डिस्कवरी भी देखिए उस पर भी मज़े मिल रहे हैं, न्यूज़ भी देखिए मज़े। तो देश को क्या चाहिए, आराम से बैठा हुआ है, नींबू पानी भी तो पी नहीं पा रहा, नींबू भी मांगा होगा, देश को मज़ा मिल रहा है, ये लोग दे रहे हैं, मीडिया वाले भी बढ़िया डिबेट करवा रहे हैं, मारपीट करवा दे रहे हैं, बॉक्सिंग दबंग वबंग वाला, उसमें एक दूसरे को गाली गलौज करवा रहे हैं, देश आराम से चल रहा है इनके हिसाब से। लेकिन देश के जो मिडिल क्लास लोग हैं आज वो किस तरह भुखमरी के शिकार हो रहे हैं, जहां दिन में सौ रुपये आपकी जेब में जाता था तो दो तीन टाइम आप खाना कुछ खा सकते थे, आज दिन में सौ रुपये रहे तो एक टाइम भी मुश्किल से नसीब होगा। आज उन पे असर है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो दिल्ली में आके जाते हैं अलग अलग स्टेट के, आज उन लोगों की हालत देखिए।
अच्छा, उस, उन स्टूडेंटों के नाम क्या संदेश जो कि इस वक्त पेपर देने के लिए जा रहे थे, उनका पेपर लीक हो गया, क्यों कहा जा रहा है कि हो सकता है कि पेपर कैंसिल भी हो जाए, क्योंकि ऐसा कई बार होता है।
हम्म। देखिए क्या होता है ना कि उन स्टूडेंटों को तो हम यही संदेश देना चाहेंगे कि अगर आप अपनी चीज़ों के लिए नहीं खड़े होके, अगर आगे नहीं उठ के आओगे तो ये सरकार आपकी सुनने वाली नहीं। सरकार तो एक किसान जब एक साल तक सड़क पे रहे तब तो जाके उनकी बात मानी, वो भी पूरे तरीके से नहीं, तो वो तो साथ उनके सामने कुछ नहीं है, तो साथ की ऐसे बात नहीं मानने।
चलिए ठीक है, आप क्या संदेश देंगे?
जी, सबसे पहला संदेश मैं छात्रों को देना चाहूँगा कि यह संघर्ष लंबा है। जब तक सरकार सत्ता में है हमें ऐसी लड़ाइयाँ लड़नी होंगी, हमें संघर्ष करना होगा, हाथ से हाथ मिलाकर चलना होगा, कंधे से कंधा मिलाकर चलना होगा और सरकार से लड़ना है। परंतु पेपर लीक होना, छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होना, यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं। छात्रों के साथ हमारी संवेदनाएं हैं। धन्यवाद।
चलिए, ये तमाम छात्र मेरे साथ मौजूद थे। इस वक्त बिहार से जो खबर निकल के आई वो बेहद चौंकाने वाला है, क्योंकि इससे पहले कई ऐसी जगहों पर, चाहे उत्तर प्रदेश हो चाहे कई और राज्य हो, जहां से खबर निकल कर आई कि पेपर लीक हो चुका है, और अब ये खबर बिहार से। जो भी अपडेट होगा लगातार आपको पहुंचा देते रहेंगे, पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।